नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel AYT India Academy पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं HR Department, जो कि ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट होता है, जिसका जो काम होता है मैनेज करना इंडस्ट्री के अंदर या किसी सर्विस यूनिट के अंदर जितने भी हमारी मैन पावर लगती है उन सबको मैनेज करना इस डिपार्टमेंट का काम होता है। उनके आने से लेकर के जाने तक जितने भी प्रोसेस होती हैं कि जो हम कंपनी के अंदर एम्प्लॉई ज्वाइन करता है और जब वो लेफ़्ट करता है, उस दौरान जितने भी कंप्लाइंसेस हैं, कितने भी स्टेप्स हैं, जितने भी चीज़ें हैं जो फॉलो हो रही हैं, उन सब का जो मैनेजमेंट है वो HR Department ही करता है। तो हमने इससे पहले भी कुछ वीडियोस डाली हैं HR Department के ऊपर, जिसका हमें अच्छा रिस्पांस मिला। तो हमने एक और वीडियो इस सीरीज़ में बनाया है, top seven system for HR department, यानी कि ऐसे सात सिस्टम्स जो किसी HR Department में होने ही चाहिए। सिस्टम तो बहुत सारे हैं एचआर के लिए, लेकिन ये बेसिक ऐसे चार सात सिस्टम्स हैं जिनके बिना HR Department को चलाना नामुमकिन है। तो चलिए फिर ज़्यादा वक्त ना गंवाते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। Let's start. दोस्तों, सबसे पहला जो सिस्टम है जिसके बारे में हम बात करेंगे वह है एम्प्लॉय मास्टर। अगर मैं बात करूं आपसे एमएसएमई यूनिट के तौर पे, अगर ख़ास तौर पे बात की जाए कि भाई आप मुझे अपने एम्प्लॉय का डेटा दो, तो डेटा के नाम पे क्या होगा, उसका नाम होगा, फादर नेम होगा, डेट ऑफ ज्वाइनिंग होगी, डिपार्टमेंट होगा और डेजिग्नेशन तो पता नहीं, उल जलूल कुछ भी डाल रखे होंगे। तो इतना ही डेटा मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, एक जगह कंपाइल। सैलरी की डिटेल Salary Sh में डाल रखी होंगी, बाकी डिटेल किसमें आधी अधूरी पर्सनल फाइल के अंदर डाल रखी होंगी। लेकिन हम बात करें एम्प्लॉय मास्टर की, तो एम्प्लॉय मास्टर एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके अंदर जो एम्प्लॉय है उसका पूरा का पूरा बही खाता है, यानी कि उसकी डेट ऑफ, यानी कि डिटेल्स ऑफ एम्प्लॉय कि भैया एम्प्लॉय का नाम, पता, एड्रेस, डिपार्टमेंट, डेजिग्नेशन, उसका अपना सैलरी ब्रेकअप की क्या सैलरी है, उसका ब्रेकअप कैसा है, उसकी कॉन्टैक्ट ऑफ डिटेल्स और एड्रेस डिटेल्स, उसके बाद में उसके पर्सनल डॉक्यूमेंट्स जो बार बार हमें ज़रूरत पड़ती है, जो लीगली भी हमें चाहिए, उसका Aadhaar card, PAN card, bank passbook की कॉपी, देन उसका E S I C, E P F O details. तो इस तरीके से एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जाता है जिसके अंदर पूरी की पूरी एम्प्लॉय की पूरी एक बही खाता आ जाएगा। भाई अगर मेरा नाम राम है तो आ, उसकी पूरी डिटेल उसके अंदर आ गई। तो एक हम सैंपल देख लेते हैं एम्प्लॉय मास्टर का जो हमने तैयार किया हुआ है कि कैसे आपको एम्प्लॉय मास्टर तैयार करना है। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर जो है एम्प्लॉय मास्टर का फॉर्मेट आ चुका है।
इसमें मैंने नाम जानबूझ के नहीं डाले हैं, एक बार नाम डाल दिए थे तो यूट्यूब ने उस वीडियो को लॉक कर दिया था कि भाई आप पर्सनल इन्फो किसी की शेयर कर रहे हो, तो नाम की जगह हम A B C D use करेंगे। बाकी पूरी डिटेल आपको समझाते हैं इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें रखनी है। इसके अंदर सबसे पहले एम्प्लॉय का कोड आना चाहिए कि आपके एम्प्लॉय का कोड क्या है, क्योंकि नाम क्या है, एक ही नाम के चार लोग भी हो सकते हैं। मान लो श्याम है तो जनरली होता क्या है, Shyam one, Shyam two, new Shyam, Shyam Jha, ऐसे करके हम क्या करते हैं उन नामों के आगे फर्स्ट सेकंड ओल्ड न्यू करके जोड़ देते हैं, वो कन्फ्यूज़न क्रिएट करता है। तो जैसे हमारे क्लास में क्या होता था, रोल नंबर होता था, ऐसे ही क्या होता है एम्प्लॉय कोड होता है। तो एम्प्लॉय कोड क्या होगा, वो अपने आप में यूनिक होगा। अगर मेरा एम्प्लॉय कोड एक सौ बयालीस है तो वो किसी और को मिलेगा नहीं, चाहे मैं छोड़ के चले जाऊँ। तो एक सौ बयालीस कोड मेरा रहा, ठीक है। तो ऐसे ही हमने एम्प्लॉय कोड देना है। एम्प्लॉय का नाम हो गया, उसका जेंडर हो गया, देन उसका डिपार्टमेंट कि किस डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, अकाउंट्स में कर रहा है, डिस्पैच में कर रहा है, एडमिन में कर रहा है, परचेज में, क्वालिटी में कर रहा है। देन उसका यहाँ पे आ गया डेजिग्नेशन क्या है बंदे का, मैनेजर है, सुपरवाइज़र है, ऑपरेटर है, क्वालिटी इंस्पेक्टर है। देन कंपनी के रोल पे है या कॉन्ट्रैक्टर ए बी सी के रोल पर है। मैरिटल स्टेटस, शादीशुदा है नहीं है, उसकी ईमेल आईडी, उसका ई एस I C number, ठीक है, date of E S I C registration कब उसने कराई थी ई एस I C में, उसका E P F account number, then date of registration of उसका E P F, father's name, employee का आधार कार्ड नंबर, एम्प्लॉय का पैन नंबर। डिटेल इसलिए नहीं भरी है कि पर्सनल इन्फो किसी की ना जाए। देन एम्प्लॉय का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे आ जाएगा, उसकी date of birth, mobile number of relative या जो उसका फर्स्ट कॉन्टैक्ट है, मान लो कोई इमरजेंसी हो जाती है या बंदा कई दिन से आ नहीं रहा, उसका नंबर नहीं लग रहा, तो वो यहाँ पर उस बंदे का नंबर होना चाहिए। देन नॉमिनी नेम, उसका नॉमिनी कौन है, नॉमिनी आधार, ठीक है, परमानेंट एड्रेस, करंट एड्रेस, उसका बैंक का नेम क्या है, बैंक का अकाउंट नंबर क्या है, उसका I F S C code क्या है, date of joining, date of leaving, employee photo, Aadhaar card की स्कैन कॉपी का पीडीएफ का लिंक लगा देंगे यहाँ पर, पैन कार्ड की स्कैन कॉपी का लिंक लगा देंगे यहाँ पर, बैंक की पासबुक का स्कैन कॉपी का लिंक लगा देंगे यहाँ पर, ई एस I C पहचान कार्ड का लिंक लगा देंगे यहाँ पर अगर उस पर ई एस I C applicable होता है तो। देन एम्प्लॉय की कैटेगरी क्या है, वर्कर है, स्टाफ है, ठीक है। देन उसका यू एन नंबर, फिर आ गई उसकी सैलरी ब्रेकअप कि भाई उसका बेसिक सैलरी क्या है, एच आर ए कितना है, कन्वेंस कितना है, बोनस कितना है, अदर अलाउंसेस कितने हैं, ताकि जब उसकी सैलरी कैलकुलेट हो बेस्ड ऑन द अटेंडेंस तो वो सारी चीज़ें आ जाएँ। देन आ गया शिफ्ट आवर्स। वैसे तो जनरली शिफ्ट आवर्स आठ घंटे ही होता है, लेकिन आप लोगों को रियलिटी पता है कि भाई एम एस एम ई में या जो स्मॉल स्केल यूनिट्स और बहुत भी यूनिट्स हैं उसमें किसी में दस घंटे भी कोई कोई काम ले लेता है, ठीक है। तो यहाँ हमने डाल दिया उसके ड्यूटी आवर्स क्या है, क्योंकि जब सैलरी कैलकुलेट होगी तो उससे ये पता चल जाएगा। पीएफ में कंट्रीब्यूशन उसका है या नहीं, तो यहाँ मार्क करेंगे येस। अगर येस करेंगे तो ये सैलरी से लिंक है शीट, वहाँ पे उसका पीएफ कैलकुलेट होगा। ईएसआईसी में कंट्रीब्यूशन है या नहीं है, देन उसका एज क्या है एज ऑन डेट, नॉमिनी का रिलेशन। तो इस तरीके से क्या हुआ, ये पूरा उस एम्प्लॉय का एक बही खाता तैयार हो गया, पूरा उसकी हिस्ट्री यहाँ आ गई। तो मुझे बार बार उसको बुला करके चीज़ें पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हमने क्या करना है, अपने यूनिट के अंदर एक एम्प्लॉय मास्टर डेटा शीट तैयार करनी है। अब आते हैं हम अगले सिस्टम के ऊपर, जो है हमारा एचआर मैनुअल एंड पॉलिसीज़। दोस्तों होता क्या है कि कंपनी के अंदर एक एम्प्लॉय को अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है, दूसरे को अलग तरीके से। जो बाबूजी का चहीता है उसके लिए रूल रेगुलेशन अलग हैं, जो बाबूजी का चहीता नहीं है या नया एम्प्लॉय है उसके लिए रूल रेगुलेशन अलग है। तो इससे क्या होता है, जो लोग हैं यहाँ पर काम कर रहे हैं हमारी यूनिट के अंदर, उनके अंदर एक भेदभाव तैयार हो जाता है कि भाई मैं तो कुछ भी कर लूँ, मुझे तो इंक्रीमेंट उस हिसाब से मिलना ही नहीं है, मुझे तो छुट्टियाँ वैसे मिलनी नहीं है, ये बढ़िया है, इसको तो एडवांस भी मिल जाता है, जब छुट्टी माँगता है जब छुट्टी मिल जाती है, इसकी तो छुट्टियाँ भी नहीं कटती, हमारी तो छुट्टियाँ जो हैं वो काट देते हैं। तो ये किस कारण से होता है कि हमारी कंपनी की जो पॉलिसीज़ हैं वो डिफाइन नहीं होती हैं। तो बेसिकली क्या होता है, पॉलिसी अगर हम बात करें तो ऐसी एक रिटर्न गाइडलाइन है जो कि कंपनी के बारे में हमें बताती हैं कि इस कंपनी में क्या रूल रेगुलेशन चलते हैं और कैसे कैसे काम होता है रिलेटेड टू क्या करें हम उसको एचआर या एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड। जैसे हमारी अगर हम आईएसओ की बात करें तो आईएसओ में क्या होता है, क्वालिटी पॉलिसी होती है कि भाई आईएसओ और क्वालिटी को लेकर कर हमारी पॉलिसी क्या है, हमारी इंडस्ट्री सोच क्या रखती है, हम कैसे काम करते हैं। देन उसके बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं। ऐसे ही क्या होता है एचआर के अंदर भी क्या होती हैं, एचआर की पॉलिसीज़ होती हैं, बहुत सारी रिटर्न गाइडलाइंस होती हैं जो कि एमएसएमई यूनिट्स में आपको नहीं मिलेंगी। लेकिन हमें क्या करना है, अपनी यूनिट के अंदर पॉलिसीज़ को डिफाइन करना है, पॉलिसीज़ को बनाना है और अपने हिसाब से उनको हमने तैयार करना है। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है कि लीगली और कंप्लाइंस भी हम फॉलो करें। ये नहीं कि मेरी पॉलिसी है जी मैं तो तीस तारीख को तनख्वाह दूंगा, मतलब एक महीने बाद तनख्वाह दूंगा, जो अगर जनवरी की तनख्वाह है तो मैं फरवरी में उनतीस तारीख को बांटूंगा, ये मेरी कंपनी की पॉलिसी है। ऐसा नहीं है। उसमें क्या करना है, आपको गवर्नमेंट के कंप्लाइंसेस भी रखने हैं। तो कुछ पॉलिसीज़ क्या-क्या हो सकती हैं, एम्प्लॉयमेंट की पॉलिसी होगी कि भाई आप एम्प्लॉयमेंट करोगे तो क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी है। Then compensation और बेनिफिट जो मैं आपसे बात कर रहा था, सैलरी वगैरह, वर्क प्लेस कंडक्ट कि भैया कोई किसी को गाली गलोच नहीं करेगा, सबकी इज्जत बराबर है, चाहे कोई वर्कर है चाहे कोई टॉप मैनेजमेंट है, ठीक है। Then leave policy क्या है, सिक लीव पॉलिसी कितनी मिलेंगी, ठीक है, वेकेशनल पॉलिसी कितनी है। उसके बाद में अटेंडेंस का आ गया कि भाई पंक्चुअलिटी का क्या सिस्टम है कि अगर आप नौ बजे का टाइम है और नौ पंद्रह तक आते हो तो अलाउड होगा या फिर बिल्कुल भी अलाउड नहीं होगा, आपकी क्या पॉलिसी है। Then performance management की क्या पॉलिसी है, हेल्थ एंड सेफ्टी की, और डिसिप्लिनरी और ग्रीवेंसेस की क्या पॉलिसी है। अब बात करते हैं मैनुअल की। तो पॉलिसी क्या हो गया, गाइडलाइंस हो गई। जब उनको उठा करके, इन सारी पॉलिसीज़ को उठा करके हमने एक बुक लिख दी, एक किताब लिख दी, तो वो क्या हो गया, हमारा एचआर मैनुअल हो गया। तो एचआर मैनुअल के अंदर क्या हुआ, सारी की सारी पॉलिसीज उठ कर के आ गई, साथ ही साथ उसके अंदर क्या हुआ, कंपनी का पूरा ओवरव्यू आ गया, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट का पूरा प्रोसीजर आ गया, बेनिफिट्स आ गया, कंडक्ट गाइडलाइंस आ गई। तो इससे क्या होगा, जब कोई नया बंदा आएगा तो हम उसको एक एचआर मैनुअल की कॉपी दे देंगे, ठीक है। या कुछ लोग बुकलेट भी बना लेते हैं कि भैया ये है हमारे यहाँ पर, इस हिसाब से काम होता है, इस हिसाब से काम करोगे तो आपका ये इतना इतना परफॉर्मेंस होगा, ठीक है, इतनी आपको छुट्टियाँ मिलेंगी, ये अगर कोई आपके साथ मिसबिहेव करता है तो ये होगा, हमारी कंपनी के अंदर मोबाइल यूज़ करना अलाउड है या नहीं है, देन हमारा जो डेटा है अगर आप उसको चोरी करते हो तो उस पर आप पे क्या एक्शन लिया जाएगा। तो इस तरीके की सारी चीज़ें क्या है हमने उठा करके एक बुकलेट बना दी, तो वो हमारा क्या हो गया, एचआर मैनुअल हो गया। जब कोई नया एम्प्लॉय आता है तो उसको हमने हैंडओवर कर दिया पहले दिन ही कि भाई ये मैनुअल है, इसको पूरा पढ़ लो, इसके अंदर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, कल को ये मत कहना कि ये नहीं बताया था, ठीक है। ऑब्वियस है एचआर की जिम्मेदारी बनती है, मोटी मोटी चीज़ें फिर भी बताएगा, लेकिन डिटेल में क्या है एम्प्लॉय पे डिपेंड करता है कि वह उसको पढ़ ले, ठीक है। जैसे मैं अभी कहीं पर आ, मेरे एक जानने वाले हैं, वो किसी कंपनी में काम करते हैं, तो उन्होंने क्या किया, पैरेलल कहीं पे वो एज ए डेटा एनालिस्ट काम कर रहे थे, तो उन्होंने क्या किया, छोटा सा एक्सेल का भी अपना कुछ कोर्सेज वगैरह बनाने शुरू कर दिए। तो उनको एचआर ने समझाया, जब एचआर को पता चला, जब डिस्कस ऐसी डिस्कशन में निकल के आया कि भाई मैं एक्सेल के कोर्स भी तैयार कर रहा हूँ, तो उन्होंने उनको पढ़ाया कि भैया हमारा जो पॉलिसीज़ है उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि जो कंपनी से आपने नॉलेज भी अगर गेन की है तो उसको आप अपने पर्सनल यूज़ में इस्तेमाल नहीं कर सकते, अगर करते हो तो कंपनी आप पे एक्शन ले सकती है। कि मान लो आपको पहले डेटा एनालिसिस का कुछ अता पता नहीं था या एक्सेल का अता पता नहीं था, तो आपने अगर उसको वहाँ से चीज़ें सीखी और कंपनी का ही कंप्यूटर यूज़ किया और कोर्सेज बनाना शुरू कर दिया, तो कंपनी आप पे एक्शन ले सकती है। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से क्लियर होती हैं? जब हमारे गाइडलाइंस प्रॉपरली लिखे होते हैं। अदरवाइज़ तो क्या है, सब लाला जी के दिमाग में है, जैसे वो कहेंगे वैसे चल जाएगा, या फिर हमने आधा अधूरा एचआर रख लिया, जैसे वो भाई साहब चला रहे हैं वैसे चल रहा है। कभी कोई आके खड़ा हो जाता है, जी मुझे कितनी छुट्टियां मिलेंगी, कभी कोई कहता है मेरा गेट पास का क्यों काट लिया, मेरा शॉर्ट लीव का क्यों काट लिया। लेकिन अगर हमने डे वन से ही सारी चीज़ें डिफाइन कर रखी हैं और वो सबको समझा रखा है, दे रखा है, तो कोई सवाल जवाब इस तरीके के फालतू वाले नहीं होंगे। ये हमने अपनी किताब के अंदर, अपनी ग्रंथ के अंदर लिखा हुआ है कि भाई ये हमारे कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। फ़ायदा क्या होगा आपको अगर आप एचआर पॉलिसी और मैनुअल लेकर के आते हो? तो सबसे पहला तो क्या होता है कि आपका लीगल कंप्लाइंस हो जाता है कि आप जितने भी लॉज हैं, लीगल रिस्क है, उनको कवर कर लेते हो कि आपने सारी चीज़ें रिटर्न में कर रखी हैं, कल को कोई दिक्कत नहीं होगी। दूसरा क्या होता है, कंसिस्टेंसी बनी रहती है और क्लैरिटी बनी रहती है कि एम्प्लॉयज़ को पता है कि भैया ऐसे ऐसे चीज़ें होंगी, ये नहीं होगा कि भाई लाला जी के चहीते के लिए अलग सिस्टम है, मेरे लिए अलग सिस्टम है। देन एफिशिएंसी स्ट्रीमलाइन होती है कि भैया एचआर के जो प्रोसेस है वो पूरा का पूरा हमने रिटर्न डाउन कर रखा है। जैसे जब मशीन पे कंपोनेंट बनाते हैं तो उसका भी एक प्रोसेस होता है ना कि भाई पहले पार्टिंग होगा, फिर सी एन सी वन पे जाएगा, फिर सी एन सी टू पे, थ्री पे, फिर फाइनल में जाएगा। ऐसे हमने क्या किया कि एचआर का पूरा प्रोसेस को मैप कर दिया और उसको वहाँ लिख दिया कि कोई भी एचआर आए जाए वहाँ पे पूरी उसको डिटेल मिल जाए कि भाई इस कंपनी में इस तरीके से काम होता है और ऐसे मैंने काम करवाना है। देन होता है इससे क्या फ़ायदा, कम्युनिकेशंस का, ठीक है, कि एम्प्लॉयज़ को अपने सारे जितनी भी चीज़ें हैं, उनके राइट्स हैं, जो उनसे संबंधित जानकारी है, उसकी पूरी की पूरी जानकारी उनको प्रॉपरली मिल जाती है। दोस्तों अब हमने क्या किया, ये इतना इजी तो है नहीं सारी पॉलिसीज़ को ड्राफ्ट करना। मैंने आपको जो बताया, मैंने सोचा यार ये तो बहुत बड़ी महाभारत बता दी। तो हमने क्या किया, इसका एक कोर्स बना करके अपने ऐप के ऊपर और अपना जो ट्रेनिंग पोर्टल है जो आपको यहाँ पर दिख भी रहा है W W dot learn dot A Y T India dot com, ठीक है, इस पे जाओगे या हमारा जो ऐप है AYT India Academy, इसको आप प्ले स्टोर पे ढूंढोगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। वहाँ पर आपने क्या ढूंढना है, आपने देखना है HR Policies and Manual. तो वहाँ पर आपको एक कोर्स मिलेगा जिसके अंदर हमने जितनी भी कंपनी के अंदर पॉलिसीज़ होती हैं, मैनुअल होते हैं, वो सारी चीज़ें बना करके वहाँ पर डाली हुई हैं। आप बड़ी आसानी से उसको यूज़ कर सकते हो, अपने यहाँ के हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो, ताकि आपको एक बेस वर्क तो मिल गया कि भाई ऐसे ऐसे काम होता है, अब आप उसको अपने हिसाब से मॉडिफाई करके इम्प्लीमेंट कर सकते हो। और मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आपको ये चाहे बेसिक से ही करो कि आपने दस पॉलिसी ही ड्राफ्ट करी, लेकिन अपने यूनिट के अंदर आपको ये चीज़ें करनी चाहिए। अगर नहीं कर रहे हो तो आपको करना है, और कर रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है, उसको आप फॉलो करिए। अब इसके बाद हम चलेंगे अगले सिस्टम के ऊपर, वह है हमारा Induction Training प्रोग्राम। दोस्तों होता क्या है, जब नया बंदा आता है तो उसको प्रॉपरली इंडक्ट नहीं किया जाता, उसको चीज़ें बताई नहीं जाती, ठीक है। तो उसको क्या होता है, चीज़ें बीच बीच में झटके मिलते हैं, अच्छा ये भी होता है यहाँ पर, अच्छा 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 ये ऐसे ऐसे काम होता है, अच्छा ये मेरी सैलरी भी काट देंगे अगर मैंने पार्ट रिजेक्ट कर दिया। या उसको ये ही नहीं पता कि भाई परचेज डिपार्टमेंट कौन देख रहा है, HR Department कौन देख रहा है। वो धीरे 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 उसको हफ्ते दस दिन में चीज़ें पता चल रही हैं। उन सबसे बचने के लिए क्या होता है, एक Induction Training प्रोग्राम तैयार किया जाता है। ये होता दोनों के लिए है, वर्कर के लिए भी और स्टाफ के लिए भी। उसमें क्या होगा, एक तो चेकलिस्ट होगी इंडक्शन की सबसे पहले कि भाई आप जब नया एम्प्लॉय आएगा उसको कैसे इंडक्ट कराओगे। उसके बाद में सारे डिपार्टमेंट का इंट्रोडक्शन होगा, कंपनी पॉलिसीज़ का ओवरव्यू होगा। उससे पहले क्या होगा, कंपनी का भी इंट्रोडक्शन होगा कि भाई कंपनी क्या है, कैसे काम करती है, क्या प्रोडक्ट है, क्या कस्टमर है, कब बनी थी, कैसे हम ग्रो कर रहे हैं, हमारी पॉलिसीज़ क्या हैं। देन उसको हम इंडक्शन के हिसाब से ट्रेनिंग प्लान करते हैं। तो इससे क्या होता है, जो नया बंदा आता है उसको पूरी जानकारी मिल जाती है कि अगर मैं एज ए प्रोडक्शन हेड आया हूँ तो प्रोडक्शन हेड के तौर पे मेरी क्या जिम्मेदारियाँ हैं, ठीक है, मेरे को क्या-क्या चीज़ें मिली हैं। जैसे मेरे को लैपटॉप दिया किसी ने, सिम दिया, तो उसका कहीं लिखित में ब्यौरा ही नहीं है। लेकिन अगर आप Induction Training प्रोग्राम बनाओगे तो उसके अंदर एक एसेट एलोकेशन का सिस्टम आएगा कि हाँ भाई मेरे को ये एसेट जो है वो मिला हुआ है, ठीक है, वहाँ से मैंने एसेट को लिया हुआ है कंपनी से। कल को मैं छोड़ के जाऊँ तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं अपना हर डिपार्टमेंट से नो ड्यूज़ साइन कराऊँ कि भाई मैंने जो आपका एसेट था आईटी डिपार्टमेंट में जमा करा दिया, अकाउंट्स डिपार्टमेंट से मेरे पास कोई लेन देन नहीं बनती है, परचेज से कोई लेन देन नहीं बनती है, स्टोर से मैंने कोई कागज़ पत्तर या लेन देन नहीं बनती है। तो इस तरीके से क्या है कि एक क्लैरिटी हो गई कि जब कोई नया एम्प्लॉय इंडक्ट करेगा तो उसको क्या-क्या चीज़ें करनी है वो हमने सारा उसको बता दिया, समझा दिया, उसको पूरा ओवरव्यू मिल गया। तो ये करते कैसे हैं उसका भी फॉर्मेट हम लोग देख लेते हैं Induction Training का।
आपकी स्क्रीन के ऊपर जैसे ये आ गया Induction Training का, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रही है, चेकलिस्ट दिखाई दे रही है। तो चेकलिस्ट के अंदर क्या है कि ये चीज़ें आपको फॉलो करनी है। देन अपना जिसने इंडक्शन कराया उसके यहाँ पे साइन लेने हैं, उसका नाम और एम्प्लॉय के भी यहाँ पर साइन लेने हैं और उसका नाम कि यहाँ पे मेरा इंडक्ट हो गया। तो जैसे told employee before their first day where and when they should report to, किसको रिपोर्ट करना है, organised building and IT asset देना है उसको, रिटर्न और signed copy of offer letter लेना है, एम्प्लॉय की इंफॉर्मेशन देनी है, एलोकेट एसेट और वर्क स्टेशन उसको देना है, given the employees copy of relevant business policies procedure code of conduct यानी कि HR Policy Manual उसको देना है, introduce the employee to other staff, show the employee the kitchen meal toilet facility where to store personal item bag jacket etcetera, कहाँ रखेगा भाई वो, employee duty and what training to be provided, performance expectation where and how performance will be reviewed, working hours क्या हैं, मील ब्रेक का क्या सिस्टम है, सारा हमने पूरा ट्रेनिंग दे दी उसको। इस पर हम यहाँ क्या करेंगे, टिक करते जाएंगे कि भाई ये वाला मेरा काम हो गया, मैंने यहाँ पर क्या किया, उसको ऐसे एक टिक मार दिया कि भाई ये मेरा काम हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ टिक टिक करते जाओगे और उसके साइन करा लोगे कि भाई जिससे कि कोई चीज़ आपसे छूटे ना। देन उसका ट्रेनिंग का सिस्टम आ जाएगा कि डे वन पे उसको क्या ट्रेनिंग देनी है, फॉर एच आर एडमिन ने पूरा डे वन पे समझा दिया, डे टू पे क्वालिटी से संबंधित चीज़ें बता दी, डे थ्री पे सेल्स, अगर उसका सेल्स से कुछ लेना देना है तो वो समझाया हमने। फिर देन प्रोडक्शन की ट्रेनिंग आ गई, यहाँ गलती से क्वालिटी लिख गया है, प्रोडक्ट ऑपरेशंस की आ गई, सेफ्टी की ट्रेनिंग आ गई, ठीक है। और इसके अंदर क्या है, general production company policies, introduction about the machine and function, training about the sales procedures, quality check sheets, about S H E policy. तो यहाँ पर इस हिसाब से हम उसको ट्रेनिंग देंगे, पूरा उसका रिकॉर्ड बनाएंगे और ये हमारे पास ट्रेनिंग का मटेरियल भी होना चाहिए, ये नहीं कि हमने यहाँ लिख दिया और उसको टिक टिक मार के साइन करा दिया। तो इससे क्या होगा, आपका जो इंडक्शन का प्रोसेस है बड़ा ही आसान हो जाएगा, एम्प्लॉही बड़े ही आसान तरीके से आपकी पूरी कंपनी की जानकारी उसको मिल जाएगी और उसको ईजी रहेगा काम करने में। अदरवाइज़ बेचारा क्या होगा, हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन तक पजल होता रहेगा, ठीक है। अभी रिसेंटली मैंने एक केस सुना अपने एक यूनिट के अंदर, आ, मेरे एक क्लाइंट के यहाँ पर किसी फ़ीमेल ने ज्वाइन किया तो उसने गलती से कोई दूसरा वॉशरूम यूज़ कर लिया होगा, तो बड़ा डर्टी था या पता नहीं वहाँ उन्होंने अभी बनाया नहीं था, फीमेल टॉयलेट मतलब एक ही था और एकदम से स्टाफ बढ़ गया। तो वो उस एम्प्लॉय ने नेक्स्ट डे ज्वाइन ही नहीं, मतलब आई नहीं वो लौट के। उन्होंने बोला जी आपका तो बड़ा ही अनहाइजीनिक है। तो किसी ने उसको सही से गाइड नहीं किया कि भाई ये नहीं है, ये वाला वॉशरूम है या वॉशरूम हमारा ये वाला अंडर कंस्ट्रक्शन है, अगले दो तीन दिन में तैयार हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें क्या है, इंडक्शन के थ्रू क्लियर हो जाती है, इसलिए Induction Training प्रोग्राम करना ज़रूरी है। अब चलते हैं हम अगले सिस्टम के ऊपर हमारा वह है क्या, time management plus payroll management. Basically time management और पेरोल मैनेजमेंट क्या है, कंपनी के अंदर जो बंदे काम कर रहे हैं उनके आने का समय, जाने का समय, इसका पूरा डिटेल रखना। कोई अगर शॉर्ट लीव लेकर के गया है, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है ये फॉर्मेट अपना स्क्रीन के ऊपर, एम्प्लॉय का कोड, एम्प्लॉय का name, department, in time, out time, present था, एबसेंट था, अगर ओटी लगाया तो ओटी कितने घंटे का लगाया, देन एम्प्लॉय के यहाँ पर सिग्नेचर और सिक्योरिटी वाले के सिग्नेचर। तो ये क्या हो गया मेरा टाइम ऑफिस या टाइम मैनेजमेंट, ठीक है। इसको जब हम लिंक कर देंगे किससे, सैलरी से, उसके जितने भी चीज़ें बनती हैं, सैलरी कंपनसेशन वगैरह बनते हैं, तो वो क्या हो जाएगा मेरा पेरोल मैनेजमेंट, ठीक है। तो पेरोल मैनेजमेंट के अंदर क्या आएगा, सारा कैलकुलेट करना पे, जो उसका कितना बही खाता, उसके लिए कितना सैलरी बनती है, उसके जितने डिडक्शन हमें करने हैं, क्या टैक्सेस वगैरह, अगर कोई इंश्योरेंस करा रखा है उसका E S I C, P F, जो भी डिडक्शंस हैं वो करना, एंश्योरिंग कंप्लाइंसेस फॉलो हो, कंप्लाइंस के हिसाब से उसको सैलरी मिले, ठीक है, कंप्लाइंस के हिसाब से उसका E S I C P F बनता है तो वो करना। देन डिस्ट्रीब्यूटिंग पेमेंट्स, पेमेंट को बांटना, डिस्ट्रीब्यूट करना, मेंटेनिंग रिकॉर्ड्स, ठीक है, सारा रिकॉर्ड करना, देन रिपोर्टिंग कि भैया ये जितनी भी चीज़ें हम कर रहे हैं उसको टाइम टू टाइम, जैसे गवर्नमेंट के जो गाइडलाइंस हैं, गवर्नमेंट की जो अपनी डेट्स हैं कि भाई इस तारीख तक जो है ई एस आई सी जमा हो जाना चाहिए, इस तारीख तक पी एफ का जो है चालान जमा हो जाना चाहिए, इस तारीख तक जो है आपका लेबर वेलफेयर फंड जमा होना चाहिए और आपकी जो सैलरी है एक से सात तारीख के बीच में आपकी बढ़ जानी चाहिए, आपका वीकली ऑफ क्या है। तो ये सारी जानकारी किसके अंदर आती है, इन सबको मैनेज करना किसके अंदर आता है, पेरोल मैनेजमेंट के अंदर आता है। तो इसके लिए भी हमने क्या कर रखा है, एक फॉर्मेट हमने तैयार किया हुआ है पेरोल मैनेजमेंट का, उसको देखते हैं। दोस्तों जो लोग ऑलरेडी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं सैलरी कैलकुलेट करने के लिए, अटेंडेंस लगाने के लिए, उनके लिए नहीं है ये चीज़ें। लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे आज भी जो मैनुअली अपनी सैलरी तैयार कर रहे हैं, रजिस्टर में नोट करते हैं, फिर उसको एक्सेल के अंदर बैठ के कुछ लोग क्या करते हैं, अकाउंट्स वाले एक हफ़्ता लगा देंगे, क्या कर रहे हैं जी, सैलरी बना रहे हैं, फिर अटेंडेंस से चढ़ा रहे होते हैं। तो ओवर टाइम आपका जो डिले है उसको ज़ीरो करने के लिए हमने ये सिस्टम तैयार किया हुआ है कि आप इसके अंदर अगर डेली का जो है अटेंडेंस अगर पंच करते रहो तो आपकी जो सैलरी है वो आपकी तीस तारीख को या इकतीस तारीख को बन के तैयार होगी। सिर्फ आपने एक दिन उसको ओवरव्यू करना है, रिव्यू करना है कि भाई किसी की गलत अटेंडेंस तो नहीं लग गई, किसी का कुछ गलत तो नहीं कट गया, वो सारी चीज़ें देखनी है और आप एक या दो तारीख में सैलरी प्रोसेस करके आप उसको पेमेंट को करा सकते हो। तो उसमें हमने क्या किया, यहाँ पर सबसे पहले जो आपने अभी इस वीडियो में स्टार्टिंग में देखा था, हमने यहाँ पर एम्प्लॉय मास्टर एक तैयार किया। तो एम्प्लॉय मास्टर से क्या हुआ, हमारा उठ करके डेटा आ गया हमारी डेली की अटेंडेंस शीट में। डेली अटेंडेंस शीट में यहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन से नाम मिल जाएंगे। तो हम यहाँ से जो सिलेक्ट करते हैं, सपोज मैंने सी सिलेक्ट किया तो सी के हिसाब से इसने उठा लिया स्टाफ है या वर्कर है, उसका डिपार्टमेंट उठा लिया, उसका डेजिग्नेशन उठा लिया, ठीक है। यहाँ पर डेट दिख रही है आपको, जैसे भी ये मई की शीट चल रही है, आपको जू की जून की शीट बनानी है तो यहाँ से आप सेलेक्ट करोगे तो ये जून की शीट तैयार हो जाएगी। आपको अगर जुलाई की शीट बनानी है, यहाँ से डेट सेलेक्ट करोगे जुलाई की शीट तैयार हो जाएगी। फिलहाल मई पे आ जाते हैं तो ये हमारी मई की शीट तैयार हो गई। अब यहाँ पर हमने क्या किया, जैसे पूरे इकतीस दिन है यहाँ पर आप देख रहे हो लास्ट तक पूरे टोटल इकतीस दिन यहाँ पर दिखेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर हमने जैसे ये ये बंदा सी है, इसकी हमने अटेंडेंस मार्क करनी है तो यहाँ पर क्या है, प्रेजेंट है, एबसेंट है, हाफ प्रेजेंट है, संडे है, हॉलीडे है। तो ये क्या है, इनके कुछ फॉर्मूले लगे हुए हैं कि भैया अगर प्रेजेंट है तो प्रेजेंट काउंट करेगा, हाफ प्रेजेंट है तो आधी अटेंडेंस काउंट करेगा, एबसेंट है तो जीरो काउंट करेगा, संडे है तो उसके वर्किंग संडे काउंट हो जाएंगे, हॉलीडे है तो वो भी उसके उसकी सैलरी नहीं कटेगी, ठीक है। तो मान लो ये प्रेजेंट था तो हमने यहाँ प्रेजेंट कर दिया, ये प्रेजेंट था प्रेजेंट कर दिया। यहाँ पर अगर वो उसने ओवर टाइम भी किया है तो हमने यहाँ डाल दिया ओवर टाइम चार घंटे किया। अगर वो गेट पास लेकर के गया, शॉर्ट लीव पे गया है तो हम यहाँ डाल दिया कि दो घंटे शॉर्ट लीव पर गया। तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा, यहाँ पर लास्ट में आपको इस पर्सन की पूरी जुड़ के सैलरी दिख जाएगी कि भाई इसके वर्किंग डे तीन हो गए, ठीक है, गजेटेड हॉलीडे ज़ीरो, संडे इसका एक है, एबसेंट ये है, ओवर टाइम इसका चौदह घंटे, चार घंटे वहाँ डाला था, दस घंटे हमने यहाँ डाल दिया, ठीक है। देन उसके गेट पास कितने, चार घंटे के, अलाउड लीव अगर उसको जितनी आप देनी है कि भाई उसको पर मंथ एक अलाउड है, पर मंथ आपने एक दे दी, तो उसका क्या एक्चुअल प्रेजेंट डेज निकल के आए चार, एक लीव आपने उसको एक्स्ट्रा दे दी तो टोटल डेज पेबल कितने हो गए पाँच। तो इसके हिसाब से क्या होगा, इसी के हिसाब से यहाँ पर सैलरी उस पर्सन की अपने आप रेडी हो जाएगी। हमने यहाँ इस हिसाब से फॉर्मूले लगाए हुए हैं कि उसका पेमेंट मास्टर से वो सारा डेटा उठा लेगा और यहाँ पर सारी उसकी कैलकुलेशंस करके आपको दे देगा, उसका कितना पेबल निकलता है, एम्प्लॉय का डिडक्शन क्या है, अगर उसको कोई एडवांस दे रखा है तो वो आप यहाँ पे चढ़ा दो। देन उसका नेट पेएबल, एम्प्लॉयर का क्या कंट्रीब्यूशन आ, आ रहा है, एम्प्लॉय का क्या कंट्रीब्यूशन आ रहा है और उसकी सीटीसी टोटल क्या बन रही है। देन आप यहाँ पे डाल सकते हो मोड ऑफ पेमेंट क्या है, बैंक है, कैश है, होल्ड है, चेक है, कि भाई ये बैंक से ट्रांसफ़र होगी, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमारी पूरी की पूरी एक Salary Sh तैयार हो गई। और जब ये आप यहाँ अपडेट करोगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको डिपार्टमेंट वाइज एक एम आई एस भी मिल जाएगी कि भैया अकाउंट्स डिपार्टमेंट में मेरी कितनी बेसिक सैलरी बनी, कितना एच आर ए, कितना कन्वेंस, कितना बोनस, डिस्पैच में कितना, एच आर एडमिन में कितना, मेंटेनेंस में, जितने भी हमारे डिपार्टमेंट है वो यहाँ पर आ गए। उनका डिपार्टमेंट वाइज आपको पूरा का पूरा सी टी सी का ब्रेकअप, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन पीएफ का, ईएसआईसी का कंट्रीब्यूशन, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता चल जाएंगी, ठीक है। इस तरीके से आप पूरा का पूरा जो पेरोल है उसको मैनेज कर सकते हो। इसका भी हमने क्या किया हुआ है, एक कोर्स अपना बना करके किस पे डाला हुआ है, हमारी जो ऐप है उसके ऊपर डाला हुआ है। वहाँ से आप जा कर के इसको यूज़ कर सकते हो, उसको डाउनलोड कर सकते हो, जिसके अंदर आपको पूरा का पूरा पेरोल मैनेजमेंट मिल जाएगा और आप अपने यहाँ पर इसको लागू कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आपको लागू करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ आपको लग रहा है कि नहीं जी मैनुअल में ही मज़ा आता है, तो भैया ठीक है, टाइम पास करते रहो। एक से सात तारीख तक एचआर कुछ काम नहीं करता, अकाउंट्स कुछ काम नहीं करता, वो सैलरी बना रहा होता है। लेकिन आप ये डेली के डेली अगर अटेंडेंस सही से लगवा दो तो ये आपका पूरा तीस तारीख को सैलरी बन करके तैयार हो जाएगी। दोस्तों हमने अब जान लिए चार सिस्टम, अब आते हैं हम अगले यानी कि पांचवें सिस्टम पे, वो है हमारा एम्प्लॉय ट्रेनिंग, ठीक है। एम्प्लॉय ट्रेनिंग भी बहुत ज़रूरी है किसी भी एम्प्लॉय के लिए। क्यों ज़रूरी है, वो क्या करती है, उसका स्किल डेवलपमेंट में मदद करती है, ठीक है, उसकी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करती है, बंदे को जॉब सेटिस्फेक्शन मिलता है कि हाँ भाई मुझे कुछ सीखने को मिल रहा है, ठीक है, अडेप्ट हो जाता है वो हमारे सिस्टम के हिसाब से। जब हम उसको ट्रेन करते हैं अपने सिस्टम के हिसाब से, क्वालिटी ऑफ वर्क इंप्रूव होता है, एम्प्लॉय का रिटेंशन भी बढ़ता है कि भाई उसको लगता है कि something is there to learn, कि भाई मेरे को यहाँ कुछ सीखने को मिल रहा है, तो ही शुड रिटेन, कि भैया वो रिटेन करता है फिर, ठीक है। आपके कंप्लाइंसेस भी होते हैं इससे फॉलो, ठीक है, और लीडरशिप आपकी डेवलप होती है। तो इसलिए जो है ट्रेनिंग एक बहुत ही अहम हिस्सा है एचआर का। एक तो हो गया Induction Training, जब एम्प्लॉय जब इंडक्ट किया पहली बार उसको हमने ट्रेनिंग दी, अब है उसकी रेगुलर ट्रेनिंग, ठीक है। देन है TNI. TNI क्या है, ट्रेनिंग नीड आइडेंटिफिकेशन, किस बंदे को किस टॉपिक के ऊपर ट्रेनिंग की ज़रूरत है। और है स्किल मैपिंग, कि सपोज़ किसी काम को करने के लिए चार स्किल चाहिए। अगर मैं अकाउंट्स में बात करूं कि भाई उसको टैली चलाना आना चाहिए या बिजी सॉफ्टवेयर चलाना आना चाहिए, उसको टीडीएस की नॉलेज होनी चाहिए, उसको जीएसटी की नॉलेज होनी चाहिए, तो ये क्या हो गई, उसकी स्किल्स हो गई। अब जब मैं उसमें ये देख लूँगा कि ये बंदा किस लेवल पे स्टैंड करता है, सपोज़ हमने चार लेवल डिफाइन किए, L one, L two, L three, L four, ठीक है। एल वन क्या है मेरा कि भाई उसको उस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है। एल टू क्या है कि वो काम कर सकता है लेकिन अंडर गाइडेंस। एल थ्री क्या है, इंडिपेंडेंट काम कर लेगा लेकिन किसी को सिखा नहीं सकता। एल फोर क्या हो गया कि ये बंदा जो है इसको जीएसटी की फुल नॉलेज है, जीएसटी पे ये काम भी कर सकता है और किसी दूसरे बंदे को जीएसटी का पूरा फाइलिंग वगैरह ये सिखा भी सकता है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, TNI करते हैं बंदे की।
कि उसको किस टॉपिक पे ज़रूरत है, स्किल मैपिंग करते हैं। TNI कहाँ से निकल के आती है? स्किल मैपिंग से, कि जब हमने पहले स्किल मैपिंग करी कि भाई उसको किस किस ट्रेनिंग की ज़रूरत है, मतलब जिस इस एरिया में वो वीक है, यानी कि एल टू या एल थ्री पर है या एल वन पर है, that mean कि उसको उस टॉपिक के अंदर ट्रेनिंग की ज़रूरत है। उसी से मेरी TNI बनेगी और उसी से मेरा क्या बनेगा, ट्रेनिंग प्लान तैयार होगा। इसका प्रोसेस कैसे चलता है, प्रोसेस स्टार्टिंग से देखते हैं कि भैया पहले कोई नया बंदा आया, ठीक है, हमने एजेंसी से कांटेक्ट किया रिक्रूटमेंट के लिए, देन उसका इंटरव्यू लिया, नए एम्प्लॉय ने ज्वाइन किया, उसको हमने Induction Training कराई, उसका स्किल टेस्ट लिया कि भैया उसकी स्किल क्या है, ठीक है। उसके बाद में उसकी स्किल टेस्ट में अगर वो फाल फेल हुआ, पास हुआ, उसके हिसाब से उसको जॉब असाइन करी। अब इसके हिसाब से हमने क्या किया, स्किल टेस्ट के हिसाब से उसका TNI निकाला, ट्रेनिंग नीड आइडेंटिफिकेशन, उसको किस ट्रेनिंग की ज़रूरत है। देन उसकी स्किल मैट्रिक्स अपडेट कर दी कि भाई इसको इस इसमें ये एल वन है, इसमें एल टू है, इसमें इस टॉपिक के अंदर एल थ्री है और ओवरऑल स्किल ये है। देन उसको हमने ट्रेनिंग प्लान के हिसाब से ट्रेनिंग दी। ट्रेनिंग के बाद हमने उसको टेस्ट किया, ट्रेनिंग इफेक्टिवनेस टेस्ट पेपर से उसको पूछा कि मैंने उसको अगर फाइव एस की ट्रेनिंग दी तो उसको कितना समझ में आया। उसके लिए मैं क्या करूँगा, टेस्ट लूँगा। टेस्ट क्या हो सकता है, वर्बल पूछ के भी सवाल हो सकता है, रिटन टेस्ट भी हो सकता है और प्रैक्टिकल टेस्ट भी हो सकता है। अब उसमें अगर कुछ कमियां मिल लेंगी तो अगेन उसका TNI अपडेट होगा और ये पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ से रोटेट होता रहेगा। तो इस तरीके से जो ट्रेनिंग का प्रोसेस है वह काम करता है। अब दोस्तों हमने क्या किया है, जो अटेंडेंस का जो मैं आपको दिखा रहा था पेरोल मैनेजमेंट और जो एचआर के अंदर जो ट्रेनिंग है, इन दोनों का एक क्लब करके मैंने एक कोर्स तैयार किया है, ठीक है। जैसे आपको यहाँ दिख रहा है, इसमें टोटल 28 फॉर्मेट्स हैं जिसके अंदर आप पूरा एक वर्कर और एक स्टाफ को किस किस चीज़ के ऊपर ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, ट्रेनिंग के उसके स्किल मैट्रिक्स के फॉर्मेट, उसके ट्रेनिंग अटेंडेंस शीट के फॉर्मेट, टेस्ट पेपर के फॉर्मेट, स्किल मैपिंग के फॉर्मेट्स, Induction Training के फॉर्मेट्स, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। साथ ही साथ यहाँ पर क्या अटेंडेंस और पेरोल मैनेजमेंट का भी हमने इसी कोर्स के अंदर डाल दिया है। मिलेगा कहाँ पर आपको ये मिलेगा AYT India Academy app के ऊपर, या जो हमारा ट्रेनिंग पोर्टल है W W dot learn dot A Y T India dot com. इसमें एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, इसके अंदर जो फॉर्मेट्स हैं वो हम जिप फाइल के अंदर डाल के रखते हैं। फॉर्मेट एक्सेल में ही होते हैं लेकिन वो जिप में होते हैं, तो कुछ लोगों को जिप को भी आ, क्या कहते हैं एक्सट्रैक्ट करना नहीं आता, जिप से निकालना नहीं आता। उसके लिए क्या हो, चाहिए होता है, जिप फाइल एक्सट्रैक्टर चाहिए होता है या डॉट आर ए आर एक्सट्रैक्टर चाहिए होता है। उससे आप इन फॉर्मेट्स को ईजिली एक्सेस कर पाओगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, वह है हमारा M I S. M I S basically क्या होता है, एम आई एस की फॉर्म होती है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम।
यानी कि ऐसा इंफॉर्मेशन सिस्टम जिसको, जिससे कि हम मैनेजमेंट को कुछ इन्फॉर्म कर सकें, जिससे कि वह कोई डिसीजन लेना चाहें, कोई एक्शन लेना चाहें, वह हो सके। तो एम आई एस बेसिकली क्या हो गया, एक समरी हो गई पूरे डिपार्टमेंट की। अगर मैं HR Department की बात करूँ तो वहाँ पर डेली की कोई एम आई एस तैयार की जा सकती है, वीकली की भी की जा सकती है और मंथली की भी की जा सकती है। तो डेली की एम आई एस में क्या आ सकता है कि भाई न्यू ज्वाइनिंग आज कौन कौन ज्वाइन किए, हेड काउंट टोटल क्या है, एब्सेंटिज्म क्या है, लेट कमर्स कौन कौन है, ठीक है। इसी को हम क्या कर सकते हैं, मंथली में भी या वीकली में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। देन सैलरी का जो रेशियो है वह क्या चल रहा है हमारा विद रिस्पेक्ट टू प्रोडक्शन, ठीक है। सैलरी डिस्ट्रीब्यूशन डे हमारा क्या है, देन हमारा P F E S I C time पे सबमिट हुआ नहीं हुआ, ठीक है। डेली सैलरी और ओटी की कॉस्ट क्या आ रही है। तो इस तरीके से हमने एक सिंगल पेज का एक एम आई एस, एक पेपर तैयार कर दिया सॉफ्ट में या हार्ड में, और उसको मैनेजमेंट जो हमारा रिपोर्टिंग बॉस है या प्लांट हेड है या ऑनर है उसको हमने सबमिट कर दिया, भाई आज का बही खाता ये है HR Department का, ठीक है। तो उससे पूरा ओवरव्यू मिल जाएगा प्लांट का। तो इसलिए एम आई एस बनाना ज़रूरी है। तो आपको कुछ एम आई एस भी दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर। जैसे हमारे यहाँ जो आपको दिख रहा है ये क्या आ गए, यहाँ पर डिफरेंट डिपार्टमेंट आ गए, ठीक है। ये भाई V O P cutter, F G store, H R admin, in process quality, moulding, P D I quality, तो ये डिपार्टमेंट है। इस डिपार्टमेंट में डे वाइज कितने लोग अवेलेबल हैं, यहाँ देख रहे हो आप, ये टू काउंट ज़ीरो, इसका मतलब क्या है, ये मैन पावर है। एवरेज मैन पावर क्या है किस डिपार्टमेंट में, वो आ गई, ठीक है। कोई नया ज्वाइन ही आया इस डेट को कितने आए, इसमें दो आए, छः आए, छः पाँच, वो आ गया। कोई एम्प्लॉय छोड़ के गया, वो आ गया, दो यहाँ छोड़ के गया, एक यहाँ छोड़ के गया, दो एक एक, ठीक है। इस तरीके से क्लोजिंग भी आ गया और यहाँ एट्रिशन निकल के आ गया कि भाई मेरे कंपनी का एट्रिशन रेट यानी कि इस रेट में मेरे लोग छोड़ करके जाते हैं। ये पूरी प्लांट मैन पावर की एम आई एस हो गई। ये क्या हो गई, एक समरी हो गई कॉस्टिंग की भी और मैन पावर की, कि ग्यारह तारीख को टोटल डे नाइट मिला के एक सौ चौदह लोग थे, ठीक है, जिसमें वर्कर जो थे वो एक सौ चौदह में वर्कर और बयालीस लोग जो है स्टाफ। देन हमारा टोटल मैन पावर 156 हो गई, एबसेंट इतने लोग, टोटल मैन पावर इतनी और एबसेंटिज्म इतना मेरा हो गया, ठीक है। स्टाफ की कॉस्ट 694, ये सिर्फ एग्जांपल के लिए हुई है, ठीक है। वर्कर की कॉस्ट 57,000, ओटी की कॉस्ट 15,000, तो टोटल कॉस्ट मेरी हो गई 741, ठीक है। डेली प्रोडक्शन मेरा कितना हुआ, एक इकतीस का, यानी कि एक लाख इकतालीस इकतीस हज़ार का मेरा प्रोडक्शन हुआ क्वांटिटी में। वैल्यू कितनी हुई, छः लाख रुपए का मैंने प्रोडक्शन किया। मैन पावर की कॉस्ट क्या हो गई, साठ हज़ार। लेबर की कॉस्ट क्या निकल के आई, बारह परसेंट, ठीक है, कि बारह परसेंट मेरा इस तारीख को कॉस्ट लगा।
तेरह परसेंट, चौदह, नौ, अठारह। अब नौ से एकदम अठारह कैसे हो गया? हो सकता है इस दिन छुट्टी हो या सैटरडे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर मॉनिटर कर पाओगे और लास्ट में एक ओवरऑल समरी आ गई। तो ये क्या है, डिपार्टमेंट की एम आई एस है, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी अपने यहाँ पर इंडस्ट्री के अंदर एक एम आई एस तैयार कर सकते हो, जिससे कि पूरे प्लांट का इन टर्म्स ऑफ एच आर एक ओवरव्यू मिल जाए और आप कोई भी एक्शन ले पाओ, कोई भी डिसीजन ले पाओ, कोई भी एनालिसिस कर पाओ। एक्शन का मतलब ये नहीं है किसी को निकाल देना, एक्शन का मतलब है कि अगर आपकी जो है मैन पावर कॉस्ट बढ़ रही है तो किस रीज़न से बढ़ रही है, उस पर आप कुछ एक्शन लो। अगर एब्सेंटिज्म बढ़ रहा है तो किस रीज़न से बढ़ रहा है, या किसी स्पेसिफिक मंथ में एब्सेंटिज्म बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तो आपको भैया उस महीने में दस लोग एक्स्ट्रा रखने हैं कि जो एब्सेंटिज्म को कवर कर ले। तो इस तरीके से आपको डिसीजन मेकिंग में एम आई एस मदद करता है। दोस्तों इसके साथ ही आपको एक जानकारी और देनी है, हमारा A Y T computer academy एक चैनल है यूट्यूब के ऊपर जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके अंदर हम एक्सेल और कंप्यूटर से रिलेटेड जो ट्रेनिंग के जो चीज़ें हैं वो डालते हैं कि भैया एक्सेल में कैसे काम करना है, एक्सेल के शॉर्टकट कीज़ क्या हैं, एक्सेल के जो बेसिक फार्मूलाज क्या हैं और जो इम्पोर्टेंट फार्मूला क्या हैं, वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर डाली हुई हैं। इसका रिस्पांस अच्छा है। अभी ही हमने इसको महीने दो महीने हुए हैं लॉन्च करे और इसमें लगभग पंद्रह सौ के आसपास सब्सक्राइबर्स भी हो गए, व्यूज़ भी ठीक ठाक आ रहे हैं। तो जो लोग Excel, Google sheet, power point या कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी जानकारी आप लेना चाहते हो, ट्रेनिंग आप लेना चाहते हो, वो हमने यहाँ पर बना करके डाली हुई है। आप यहाँ पर आ सकते हो और उन चीज़ों को बड़े ही आसान भाषा में, जैसा मेरी कोशिश रहती है कि आसान तरीके से समझाऊं, आप उसको समझ के इम्प्लीमेंट कर सकते हो। दोस्तों जो सबसे आखिरी और सबसे ज़रूरी टॉपिक है हमारा, वह क्या है हमारा P M S, K R A and K P I, ठीक है। तो पी एम एस की क्या फुल फॉर्म होती है? परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। के आर ए क्या है? की रिजल्ट एरिया, ठीक है। के पी आई क्या है? की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स। इनके ऊपर के आर ए और के पी आई के ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाई हुई है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वहाँ से डिटेल में आप देख सकते हो। अभी हाल में हम थोड़ा शॉर्ट समरी में बात करेंगे। तो बेसिकली के आर ए के पी आई क्या होते हैं कि एज ए, अगर मैं यहाँ पर एज ए एम्प्लॉय काम कर रहा हूँ तो मेरी की रिजल्ट एरिया क्या है। अगर मैं प्रोडक्शन में हूँ तो मेरा की रिजल्ट क्या एरिया है कि मुझे टाइमली प्रोडक्शन करना है जिससे कि डिस्पैचेस हैम्पर ना हो, ठीक है। के पी आई क्या हो गया मेरा कि भैया मैंने कितने परसेंट टाइमली प्रोडक्शन किया, मेरी प्लांट की ओई क्या आ रही है, मेरी प्रोडक्शन की कॉस्टिंग क्या जा रही है, ठीक है, मेरी मशीन की एफिशिएंसी क्या आ रही है, मेरी ऑपरेटर की एफिशिएंसी क्या आ रही है, मैं टूलिंग को कितना कंज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। ये मेरे क्या हो गए, के पी आईज हो गए, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, जिसको हम मेज़र करते हैं, ठीक है। जो नंबर्स में होगा वो मेरा के पी आई हो गया। और के आर ए क्या हो गया कि ओवरऑल मैं क्या एरिया देखता हूँ, ठीक है। इन्हीं सबको जब हम मॉनिटर करते हैं, मेजर करते हैं और उसके बेस्ड पे हम क्या करते हैं, किसी का इंक्रीमेंट करते हैं, जो ईयरली इंक्रीमेंट होता है, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पीएमएस, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम। अब होता क्या है, ख़ास तौर पे अगर हम बात करें एमएसएमई यूनिट के अंदर ऐसा कोई सिस्टम डिफाइन नहीं होता है। तो जो लाला जी का चहीता है या जो प्लांट हेड का चहीता है या जो टॉप मैनेजमेंट का चहीता है, उसका तो हो जाएगा इंक्रीमेंट भैया कितना, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, या जो लाला जी का हाथ मरोड़ता है कि भाई नहीं जी मैं छोड़ के चला जाऊंगा, तो आप वहाँ पे उसका हो जाएगा पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट एग्रीमेंट, छोड़ दूंगा बाबूजी देख लो काम बंद हो जाएगा। अब बाबूजी घबराए घबराए रहते हैं क्योंकि बाबूजी के यहाँ पे कोई सिस्टम सेट नहीं है कि ये बंदा जाएगा तो नया बंदा आएगा तो उसको कैसे चीज़ें पता चले, क्योंकि जो सिस्टम चल रहा है मैन बेस्ड सिस्टम चल रहा है, ठीक है, चाहे वो एचआर की बात हो या क्वालिटी की बात हो या प्रोडक्शन की बात हो, ठीक है। तो उसी सबका जो फ़ायदा है एम्प्लॉयज़ भी ले लेते हैं, ठीक है, कि भाई जो मतलब शातिर तरीके के, शाकिर नहीं शातिर तरीके जो एम्प्लॉयज़ होते हैं कि भाई लाला जी का हाथ मरोड़ते हैं और अपना उल्टे सीधे इंक्रीमेंट कराते हैं, डबल डबल इंक्रीमेंट हो जाते हैं। भाई बीस हज़ार सैलरी ले रहा है, अगले साल पता चला उसकी पैंतीस हज़ार सैलरी हो गई, ठीक है। लेकिन जो बेचारा लगा पड़ा है, जो करे जा रहा है काम, उसकी कोई परफॉर्मेंस मैनेजर मेजर करने वाला बंदा नहीं है, वो अपना नॉर्मल भैया पाँच परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट इंक्रीमेंट पे काम कर रहा है। तो उन्हीं सबको रिजॉल्व करने के लिए पीएमएस सिस्टम बनाया जाता है। लेकिन पीएमएस सिस्टम जो है एमएसएमई यूनिट में लगता तो है बहुत बारी, लेकिन क्या होता है दो चार छः महीने में धड़ाम से गिर जाता है। क्यों? लाला जी सोचते हैं कि भैया मेरा एम्प्लॉय जो है, एचआर जो है, प्लांट हेड जो है, वो इसको कर लेगा। लेकिन वो ये नहीं समझते कि आप अभी इतने बड़े नहीं हो गए, एमएसएमई में हो आप अभी, कि आपको उसको कम से कम साल भर खुद चलाओ, उसको खुद मॉनिटर करो। जब तक आप खुद मॉनिटर नहीं करोगे, एम्प्लॉय के भरोसे उसको छोड़ दोगे, तो आपका पीएमएस जो है धड़ाम से गिर जाएगा। चीज़, शब्द बड़े अच्छे हैं ये, K R A, K P I, P M S हमें बनाना है, मुझे बोलेंगे नहीं जी हमें K R A, K P I implement करना है, लेकिन उसमें मैं उनको यही बोलता हूँ कि सर आप इसको बना तो रहे हो, कोई चीज़ बनाना बड़ा आसान है लेकिन उसको सस्टेन करना बड़ा मुश्किल है। ऐसे ही इसके साथ भी है, जब आप पीएमएस सिस्टम अपना लागू करो तो उसको सस्टेन करके चलो। और सस्टेन ना होने का कारण क्या है, मैं तो मानता हूँ सिर्फ टॉप मैनेजमेंट। अगर टॉप मैनेजमेंट चाहे तो सब कुछ हो सकता है। टॉप मैनेजमेंट के अंदर प्लांट हेड भी हो सकते हैं और बिजनेस ओनर्स भी हो सकते हैं, ठीक है।
इसका फॉर्मेट हम देख लेते हैं कि भैया के आर ए के पी आई का फॉर्मेट कैसा होता है, जिससे आप थोड़ी हेल्प लेकर के खुद उसको तैयार कर सको। अगर आपको हमारी मदद की ज़रूरत है तो आपको नीचे नंबर दिख रहा है, उस पर आप कांटेक्ट कर लेना, हम कोशिश करेंगे। हालांकि हमारे पास मतलब बहुत भर भर के क्वेरीज आती हैं तो कई बारी हम रिप्लाई टाइमली नहीं कर पाते, उसके लिए आपसे माफ़ी है। लेकिन हम भी सिस्टम को धीरे धीरे इम्प्रूव कर रहे हैं, अपनी मैन पावर स्ट्रेंथ उस हिसाब से बढ़ा रहे हैं जिस हिसाब से आप लोग हमारे काम को पसंद कर रहे हो, तो हम चीज़ों को उस हिसाब से इम्प्रूव करने की, इंक्रीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। अब फॉर्मेट देख लेते हैं पीएमएस का कि अगर आपको किसी एम्प्लॉय का पीएमएस तैयार करना है तो वो कैसे आप तैयार करोगे, उसका फॉर्मेट क्या है। जैसे ये किसी एचआर एसोसिएट का फॉर्मेट है जिसके अंदर हमने उसके की रिजल्ट एरिया क्या डाले, एक अटेंडेंस मैनेजमेंट डाल दिया, ह्यूमन सेफ्टी एंड कंप्लायंसेस डाल दिया, फायर सेफ्टी कंप्लायंसेस डाल दिया, एक्सटर्नल टेस्टिंग डाल दिया, ट्रेनिंग डाल दिया, डेलीगेटेड टास्क आ गए, सेल्फ पंक्चुअलिटी आ गए। तो जितने भी हैं उसके फिर केपीआई आ गए कि भाई ये तो हो गया ह्यूमन सेफ्टी, लेकिन ये मॉनिटर कैसे होगा कि ज़ीरो एक्सीडेंट होना चाहिए, ज़ीरो नियर मिस होना चाहिए, गेम्बा ऑडिट होनी चाहिए, टूल बॉक्स मीटिंग होनी चाहिए डेली दस बजे, हंड्रेड परसेंट लोग अडहेयर करें पीपीसी को। उसको मॉनिटर कैसे करेंगे, ये इस डेटा सोर्स से कि भाई ये जो है किससे, पीपी मॉनिटरिंग चेक शीट से मॉनिटर होगा। और हर आइटम का अपना एक स्कोर है, जैसे इसके पाँच नंबर हैं, इसके तीन नंबर हैं, पाँच नंबर हैं, दो नंबर है, ऐसे जुड़ के टोटल सौ नंबर हो गए। अब जब आप यहाँ पे इसमें काम करोगे, किसी महीने में इसमें आपने दो नंबर लिए, किसी में आपने इसमें पाँच नंबर लिए, किसी में आपने तीन नंबर लिए, तो यहाँ पे एक एवरेज आपका स्कोर आता जाएगा, ठीक है। और उसके बेस्ड पे क्या होगा, आपका इंक्रीमेंट डिसाइड होगा। तो इससे क्या होगा कि आपको अपना रिपोर्ट कार्ड सामने दिखाई दे रहा है कि भाई अगर मैं ये करूँगा तो मुझे इतना इतना चीज़ें मिलेंगी, इतना इंसेंटिव मिलेगा, इतना इंक्रीमेंट मिलेगा, तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। लेकिन होता क्या है, बन तो जाता है ये सिस्टम, लेकिन ये चल नहीं पाता। चल क्यों नहीं पाता? क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, आपने जिसके भरोसे ये चलाया वो बंदा छोड़ के चला गया, तो सिस्टम कोलैप्स हो गया। या आधे अधूरे बने हमने चालू कर दिए, उसमें क्या हो रहा है कि बस उल्टे सीधे तरीके से डेटा आ रहा है, कोई उसको मॉनिटर नहीं कर रहा डेटा सही है या गलत है। तो उससे क्या हो रहा है कि गलत लोगों का उसके अंदर परफॉर्मेंस अच्छा दिख रहा है, या लोगों की भी गलती नहीं है, सिस्टम नहीं है उसको मॉनिटर करने का। ज़्यादातर केसेस में क्या होता है, डेटा रिकॉर्डिंग का सिस्टम नहीं होता प्रॉपरली। तो केपीआई और पीएमएस को चलाने के लिए क्या चाहिए, हमें डेटा मॉनिटरिंग का सिस्टम बड़ा स्ट्रॉन्ग चाहिए कि सारा का सारा डेटा पुल होकर के आ जाए। इसमें भी हम आपकी मदद कर सकते हैं कि जैसे प्रोडक्शन है, क्वालिटी है, मेंटेनेंस है, उनके जितने भी केपीआईज हैं उनको हम उठा करके ऑटोमेटेड करके आपके एक डैशबोर्ड आपको दे सकते हैं, लेकिन आपको मिलेगा वो स्टैंडर्डाइज। अब हमने थोड़ा सा मेक टू ऑर्डर कम कर दिया, कि भाई हमने स्टैंडर्ड बना दिया कि मोल्डिंग मशीन्स अगर किसी के पास हैं तो उनके लिए स्टैंडर्ड्स ये हैं, आप इसको फॉलो करिए, वर्ल्ड क्लास कंपनीज इसको फॉलो कर रही हैं। तो दोस्तों ये थे सात सिस्टम जो किसी भी HR Department में होने चाहिए उसको प्रॉपर फंक्शनिंग करने के लिए। इसको एक बार हम रिवाइज़ कर लेते हैं क्या क्या था। तो सबसे पहले हमने जो जाना था वो क्या था, हमारा एम्प्लॉय मास्टर, ठीक है, कि यानी कि हमारे पास पूरे एम्प्लॉय का एक बही खाता पूरा तैयार होना चाहिए कि किस किस डिपार्टमेंट में मेरे कौन कौन लोग लगे हैं, उनकी पूरी एक पर्सनल फाइल भी सॉफ्ट में ही तैयार हो, ठीक है। देन था हमारा पॉलिसीज़ एंड मैनुअल, ठीक है, कि भैया क्या उसकी पॉलिसीज़ एंड मैनुअल्स हैं। देन था हमारा time management plus payroll management, ठीक है, कि जो बंदा आ रहा है उसकी सैलरी टाइम से तैयार हो। देन इसके बाद जो था हमारा वो क्या था, ट्रेनिंग, ठीक है। उसके बाद में था हमारा एम आई एस, ठीक है। इसमें बीच में रह गया हमारा एक क्या, Induction Training. जब कोई एम्प्लॉय नया आए तो उसकी Induction Training आप कैसे करोगे कि उसको पूरा कंपनी के बारे में आपने बताना है। और जो सबसे आखिरी है वो हमारा यही है क्या, पी एम एस और के आर ए। दोस्तों मेहनत करिए थोड़ी इसको वीडियो को बनाने के लिए, और आप यहाँ तक आए हो तो इसका मतलब है आपको वीडियो समझ आ रही है, पसंद आ रही है। वीडियो अच्छी अगर लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और उसको शेयर भी करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, ताकि इसकी रीच बढ़े और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के काम आए। और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।